आज हम adani wilmar लिमिटेड और adani power को डिस्कस करने वाले, साथ में अदानी ग्रुप को पूरा डिस्कस करेंगे। यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। LIC के मैनेजमेंट ने अदानी ग्रुप के साथ में मीटिंग की है और इसका नतीजा बहुत ही जबरदस्त पॉजिटिव निकल के आ रहा है। यानी LIC बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में आ चुके हैं इस मीटिंग के बाद। क्या है मीटिंग का पूरा का पूरा नजरिया, जानने की कोशिश करेंगे। साथ में आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन की तरफ से कुछ बड़ा बयान दिया गया है सेबी को लेकर और आगे क्या संभावना बन सकती है, सेबी को क्या करना चाहिए, उन्होंने क्या राय दी है, इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ पे गुजरात से भी एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। गुजरात बिजली खरीदी के ऊपर कुछ यहाँ पे अपडेट्स है, उसको समझेंगे। और यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि इस समय जब अदानी ग्रुप के शेयरों में एक ज़बरदस्त तेजी का दौर फिर से शुरू हो गया है, लोगों को निचले लेवल से अच्छी खासी प्रॉफिट भी मिल रही है, तो क्या ये तेजी का दौर ऐसे ही जारी रहेगा या फिर एक बड़ी गिरावट फिर से होने वाली है, क्या है आगे की संभावना। वैसे इसको बूस्ट मिला जब एक जीक्यूजी जो इन्वेस्टमेंट फर्म है अमेरिका की, उसने पंद्रह हज़ार करोड़ रुपीज़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट कर लिया और प्रमोटर कोटे से ये शेयर उन्होंने खरीदे तो उसके बाद में एक पॉजिटिव माहौल बना। लेकिन अभी भी इकरा की तरफ से जो रेटिंग डाउन की गई है उसका कुछ निगेटिव इफेक्ट भी हमें देखने को मिल सकता है। इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले adani power की बात करें, स्टॉक 169 पर वापस आ चुका है, 5% का अपर सर्किट लगा। तो ये आपको पता ही होगा, ये 135 के आसपास पहुंच गया था, वहां से इसने बाउंस बैक दिया और काफ़ी अच्छा रिकवर हो चुका है। adani wilmar की बात करें तो यहाँ पे स्टॉक 418 पर आ चुका है, 5% का अपर सर्किट लगा, तो काफ़ी अच्छा ये भी रिकवर हो चुका है। और adani wilmar लिमिटेड ने एक बड़ा डिसीजन और लिया है, इन्होंने कोहिनूर राइस ब्रांड की एक नई बिरयानी की रेडी टू कुक रेंज शुरू की है, जिसमें लखनवी बिरयानी और हैदराबादी बिरयानी होगी, जिसको आधे घंटे में कोई भी कस्टमर अपने घर पे खुद बना पाएंगे और बहुत ही ईजी तरीके से बन जाएगी। तो काफ़ी अच्छा इसमें बिजनेस में वृद्धि हो सकती है। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है LIC की तरफ से। LIC के मैनेजमेंट ने यहाँ पे देख सकते हो कि अदानी ग्रुप के साथ में मीटिंग कर ली है और जो भी उनके चिंता थी उसका निवारण हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हो LIC के चेयरपर्सन एम आर कुमार की तरफ से बयान दिया गया है कि हमने अदानी के साथ में बातचीत कर ली है और हमें भरोसा हो चुका है, अदानी ग्रुप के ऊपर फिलहाल कोई चिंता नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो LIC ने करीब thirty thousand one hundred twenty seven को इसका इन्वेस्टमेंट किया हुआ है अदानी ग्रुप के अंदर और ये इनके जो टोटल निवेश है उसका वन परसेंट से लगभग के आसपास है, उसके थोड़ा सा कम है। फिलहाल LIC का जो भी निवेश है वो करीब थर्टी नाइन थाउजेंड को भी तक पहुंच गया, यानी LIC इस समय वापस प्रॉफिट में आ चुकी है अपने इन्वेस्टमेंट के ऊपर। जिस तरह से पिछले दिनों लगातार बहुत सारे ब्लेम लग रहे थे LIC के ऊपर कि LIC ने पैसे अपने डुबा दिए हैं, बहुत सारे फोर्सफुली इन्वेस्टमेंट करवाया सरकार ने, LIC का पैसा लगवाया, लेकिन अब LIC ने मीटिंग करके अदानी ग्रुप के साथ ये क्लेरिफिकेशन दे दिया है कि उनको किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं है और उनका जो भी निवेश है वो पूरी तरह से सुरक्षित है और फिलहाल वो प्रॉफिट में भी है।
तो यहाँ पे एम आर कुपान का कहना है कि देख सकते हैं कि जो हमने निवेश किया हुआ है अदानी ग्रुप में, उसको लेकर हमें कोई चिंता की बात नहीं है और हमारा निवेश पूरी तरह से यहाँ पे सुरक्षित है। तो एक बहुत बड़ी यहाँ पे गुड न्यूज़ LIC की तरफ से आ गई है। LIC का निवेश अदानी ग्रुप की सात कंपनियों में किया हुआ है, जो काफ़ी ज़्यादा है। अब यहाँ पे देख सकते हो अदानी ग्रुप को लेकर विपक्ष लगातार एक के बाद एक सवाल दाग रहे सरकार के ऊपर, और अब गुजरात की सरकार के ऊपर सवाल दागा गया है कि गुजरात में जो पिछले साल बिजली खरीदी गई थी अदानी ग्रुप से, उसकी रेट ज़्यादा थी, यानी जो eight thousand one hundred sixty rupees की जो बिजली खरीदी गई उसको ज़्यादा पैसे चुकाए गए। तो यहाँ पे गुजरात विधानसभा में ये जानकारी सामने आई है कि 2021 से 2000 के बीच के बीच 22 के बीच में जो अदानी पावर लिमिटेड ने one thousand eight hundred sixty rupees की बिजली खरीदी, जिसकी टैरिफ दरों को बदलकर 2.83 से बढ़ाकर 8.83 रुपीज़ प्रति यूनिट किया गया है। राज्य सरकार ने शनिवार को विधानसभा में इसकी जानकारी दी। तो यहाँ पे आम आदमी पार्टी की तरफ से हेमंत अहीर ने जो सवाल पूछा गया था उसके जवाब में राज्य ऊर्जा मंत्री कानू देसाई की तरफ से कहा गया कि 2021-22 में कंपनी ने eight thousand one hundred sixty rupees में करीब eleven thousand five hundred ninety six million unit बिजली खरीदी है। यही नहीं, शुल्क को महीने दर महीने टू पॉइंट एट थ्री रुपये से बढ़ाकर एट पॉइंट एट थ्री रुपये प्रति दर के हिसाब से संशोधित किया गया है। ऊर्जा मंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार ने 2007 में अदानी पावर लिमिटेड से 25 साल के लिए 2.89 रुपये और फिर 2.35 रुपये के प्रति यूनिट की दर पर बिजली खरीदने का समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। राज्य सरकार ने आयातित कोयले की लागत बढ़ने के कारण कंपनी से बिजली खरीद समझौते के तहत यूनिट दरों में बदलाव किया है, यानी कोयला महंगा होने की वजह से इस यूनिट को बदला गया है। यहाँ पे ऊर्जा मंत्री का कहना है कि परियोजना कोयला आधारित है, इसलिए बिजली कंपनी 2011 के बाद इंडोनेशिया से प्राप्त कोयले की कीमत में बढ़ोतरी के कारण पूरी क्षमता से ऊर्जा का उत्पादन नहीं कर रही थी। इस मसले पर विचार करने के बाद राज्य सरकार ने एक समिति का गठन किया था। बाद में सरकार ने कुछ संशोधनों के साथ समिति की सिफारिश को स्वीकार करते हुए बिजली खरीदों को वृद्धि की मंजूरी दी थी। यानी जिस तरह से भी कोयला महंगा उसके हिसाब से इसकी दरों को बढ़ाया गया है। और इसीलिए जो जो समिति बने उसकी सिफारिश के आधार पर पाँच दिसंबर दो हज़ार अठारह को अदानी ग्रुप के साथ में फिर से एक समझौता किया गया और इसीलिए ये वृद्धि की गई। तो उनका कहना है कि पूरी तरह से पारदर्शी तरीके से काम किया गया है, क्योंकि समिति की सिफारिश के आधार पर प्राइस बढ़ाई गई है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। हमारे ex RBI governor Raghuram Rajan की तरफ से सेबी से कहा गया है कि आपको पूरी तरह से फेयर इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए अदानी ग्रुप के ऊपर, और आपको ज़रूरत अगर है तो आपको जांच एजेंसी की भी मदद लेनी चाहिए। ये जो पूर्व आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन का जो बयान निकल कर आया है, ये शनिवार के दिन उन्होंने बयान दिया है कि सेबी क्यों नहीं निचले लेवल से पूरी की पूरी इसकी जांच शुरू करती है। जो आप देखें तो यह मॉरिशस की जो फंड्स है, हाउस है मॉरिशस का म्यूचुअल फंड्स जिसने निवेश किया हुआ अदानी ग्रुप के अंदर, उसके बारे में पूरी जांच करनी चाहिए। और इसीलिए ज़रूरी है कि किसी जांच एजेंसी का सहयोग ले और उसके माध्यम से अच्छे से जांच करे तो साहब जो भी है क्लियर होगा। यानी उनके हिसाब से अभी भी जो जांच हो रही है उसमें बहुत सारी कमियां हैं और इसलिए ज़रूरी है कि मॉरिशस फंड्स हाउस की भी जांच होनी चाहिए कि आखिर वो किसकी ओनरशिप है और वो किसके फंड हाउस है। तो यहाँ पे एक तरह से इल्ज़ाम लगाया गया है अदानी ग्रुप के ऊपर और सेबी से कहा गया कि आपको जांच अच्छे से करनी चाहिए और इसके लिए जांच एजेंसी को भी साथ में आपको लेना चाहिए।
तो ऐसे ही लगातार बहुत सारे क्वेश्चन विपक्ष की तरफ से भी उठाए जा रहे हैं लगातार, लेकिन अदानी ग्रुप इस सबसे बाहर निकलते हुए तेजी से शेयरों की प्राइस बढ़ने लगी। आप देख सकते हो कि जो मार्केट कैप करीब डेढ़ सौ अरब डॉलर गिर गया था, चार दिनों में ही देखे तो उसमें काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिल चुकी है। जहाँ पे देख सकते हो जो बाजार का इनका मूल्य था वो one point seven three lakh rupees के आसपास था, वो बढ़ के eight point five five lakh rupees तक पहुँच गया है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि अभी भी जो मार्केट वैल्यू है 55% डाउन है जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट है उसके पहले से। अभी जो तेजी बाजार में इसके पीछे दो बड़ी वजह, एक तरफ तो सिंगापुर हांगकांग में जो रोड शो किया उसकी वजह से कॉन्फिडेंस लोगों का लौटा है और उस तरफ से जब समझ में आया कि इन्होंने जो अपने कुछ बॉन्ड्स की रकम चुकाने की जो अनाउंसमेंट की उसके बाद में लगा कि कर्ज चुकाने की जो क्षमता है वो काफ़ी अच्छी है और वो कर्ज जनरेट भी कर सकती है कंपनी, और इसी वजह से लोगों का भरोसा फिर लौटा है। और अब लंदन, दुबई और यूएस में भी यही फिक्स इनकम इन्वेस्टमेंट मीटिंग के राउंड दूसरे की तरफ प्लानिंग शुरू हो गई है और वहाँ पर भी रोड शो होंगे। इसके अलावा जीक्यूजी पार्टनर्स ने पंद्रह हज़ार करोड़ रुपीज़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट किया अदानी ग्रुप की कंपनियों में, और एक तरह से देखें तो ये जो रकम मिली इसका इस्तेमाल वो आराम से कर पाएंगे क्योंकि प्रमोटर कोटे से शेयर बेचे गए तो वो अपने पुराने कर्ज को इसे चुका पाएंगे। इसके अलावा एफआई भी निचले लेवल से जम के खरीदारी शुरू कर चुके हैं। एफआई का जो खरीदारी है वो बढ़ रहा है। आप देख सकते हो जिस तरह से एफआई ने अदानी इंटरप्राइजेस में 3.4% की मूल्य के शेयर खरीदे। इसके अलावा अदानी पोर्ट्स में 4.1% की हिस्सेदारी ली है और अदानी ट्रांसमिशन में 2.5% के शेयर और अदानी ग्रीन में 3.5% के शेयर खरीदे। तो एफआई का जम के खरीदारी हो रही है और इसी वजह से देखें तो बाजार का सेंटीमेंट अभी सुधरता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी फिलहाल देखें तो LIC बाजार में खरीदारी नहीं कर पा रही क्योंकि उसके ऊपर लगातार ब्लेम भी लगे थे, लेकिन अब LIC ने अपना क्लेरिफिकेशन दे दिया है कि आने वाले समय में कोई भी चिंता की बात नहीं, हमारा जो भी पैसा है वो पूरी तरह से सुरक्षित है, हमने जो निवेश किया हुआ है शेयरों के माध्यम से उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कुल मिला के आने वाले समय एक पॉजिटिव माहौल फिर से बनना शुरू हो सकता है। तो इस समय आपको ध्यान से ये रखना है कि अभी सिर्फ वेट एंड वॉच करें, एक बड़ी होल्डिंग न बढ़ाए अपनी। खरीदारी शुरू करनी तो अच्छे स्टॉक में थोड़ा थोड़ा शुरू कर सकते हैं, जिसमें इस समय अदानी इंटरप्राइजेस और अदानी पोर्ट्स और अंबुजा सीमेंट काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, वहाँ पे थोड़ा सा निवेश शुरू कर सकते हैं। लेकिन अभी ज़्यादा आपको निवेश करना है एग्रेसिव तो उसमें रुके, अभी थोड़ा सा वेट जरूर करें, कुछ और संभावना भी आगे बन सकती है, लेकिन फिलहाल काफ़ी अच्छी संभावना निकल के आ रही है पॉजिटिव। लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.